नमस्कार स्वागत आपका एचसेन नियूज में और मैं हूँ आपके साथ निशा कश्या कियारा आडवानी को MS धोनी में एक्टिंग सपोर्टिंग रोल में देखा गया था मगर जिस फिल्म ने कियारा को उनकी नई पहचान दी वो थी कभीर से कियारा की साथगी और नरन सोभाव ने कईयों को अपना दिवाना बनाया है बीते दिनों देश के गोल्डन बॉय नीरत चोपडा को खास पसंद करने वाली बात पर कियारा चर्चा में आई थी आपको बताते चले कि पिछले महिने कियारा आखरी बार शेर्शा मूवी में नजर आई थी वैसे इस मूवी ने कमाल का प्रदर्शन किया था और इस मूवी में सिधार्थ और कियारा की केमिश्ट्री ने विक्रम बत्रा और डिम्पल के बीच के प्यार और अटूट रिष्टे को दर्शाया है इस जोड़े को जितना परदे पर पसंद किया गया उतना ही असल जिंदगी में दोनों को फैंस एक साथ देखना चाहते हैं वसे आपको यह बता दे कि हैंसम बॉई सिधार्थ भी कियारा के बड़े दिवाने बन चुके हैं अपनी पहली ही फिल्म से सिधार्थ फैंस के बीच चा गए थे इस फिल्म के बाद से एक्टर ने कभी पीछे पलट कर नहीं देखा बीते काफी दिनों से सिधार्थ और कियारा अडवानी की डेटिंग की खबरे आ रही है ऐसे में फैंस की निगाह इस बात पर टिकी है कि आखिर ये दोनों कभ शादी करने वाले हैं एक शो में शादी से जुड़े सवाल पर सिधार्थ ने कहा कि मेरा मानना है कि शादी सही समय पर हो और सही तरीके से होनी चाहिए ना तो शादी जादा जल्दी होनी चाहिए और ना ही जादा देर से सिधार्थ ने कियारा की क्वालिटी को बताते हुए कहा कि एक चीज जो मुझे कियारा के बारे में पसंद है वो ये है कि वो ओफ कैमरा एक दम अलग है कियारा को देखकर कोई भी नहीं कह सकता कि वो एक अभीनेतरी है वो बहुत ही रेगुलर और नॉर्मल है और ये क्वालिटी मुझे उनमें काफी पसंद है सिधार्थ मलोतरा ने साफ किया कि वो कियारा में कोई भी बदलाव नहीं करना चाहते है क्योंकि वो पहले से ही एक दम परफेक्ट है उन्होंने आगे कहा कि एक चीज मैं जरूर बदलना चाहूँगा कि कियारा की मेरे साथ कोई लव स्टोरी नहीं है एक्टर ने आगे कहा कि वो उमीद कर रहे है कि कियारा उनके साथ एक लव स्टोरी फिल्म करे क्या आप भी सिधार्त और कियारा की जोड़ी को रियल लाइफ में एक साथ देखना चाहते हैं? अपनी राहे में कमेंट करके ज़रूर बताएं ऐसे ही बॉलिवूड से जोड़ी खबरो और लेटेश जानकारियों के लिए देखते रहे हैं धन्यवाद